हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस ऑल इन वन चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे pensioners और भूतपूर्व सैनिकों के लिए आज की बड़ी खबर। 30 जून तक अब 2024 तक जो है, जो पेंशन्स में जा रहे हैं उनको अब 2024 तक करना पड़ेगा सर्विस, जो इस साल के लिए लेटेस्ट अपडेट आया अभी। दोस्तों, इस लेटेस्ट अपडेट के पीछे क्या रीज़न है और कब से ये लागू होगा, ये एक्सटेंशन क्यों लिया जा रहा है, <clears throat> इसके बारे में एक पूरा का पूरा ऑफिस ऑर्डर आया हुआ है जो कि इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं आज के इस इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में। अगर चैनल पे आप पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं। दोस्तों, एक्सटेंशन की बात की जा रही है, एक्सटेंशन इन सर्विस लिमिट, जो भी JCOs ORs जो हैं, भूतपूर्व सैनिक जो कि अभी जो रिटायर होने जा रहे हैं, जो भी सर्विंग है, उनके लिए जो है एक्सटेंशन की बात की जा रही है दो साल की, as an interim solution for shortage of trained man power, क्योंकि अभी थोड़ा ट्रेंड मैन पावर की शॉर्टेज हो गई है, उसकी वजह से अभी जो दो साल में अभी भर्तियां नहीं हुई हैं उसको पूरा करने के लिए अब ये एक इंटरिम स्टेप उठाया गया है। और ये कोविड नाइन्टीन में लगभग जो है लगातार दो तीन से तीन साल तक जो है रिक्रूटमेंट ड्राइव नहीं हो पाई, तो जो ट्रेंड मैन पावर है जो इस साल जो है रिटायर हो रहा है, जो अगले साल रिटायर हो रहा है, उनको जो है दो दो साल का एक्सटेंशन मिलेगा, दो दो साल तक और अपनी सर्विसेज दे सकते हैं। In order to maintain the clientelity satisfaction a case is under consideration, और इस पे जो है एक हाई लेवल मीटिंग चल रही है <clears throat> जिसमें रिटेंशन किया जा रहा है, करने की बात की जा रही है 30 जून 2024 तक of all who are retiring from 1 जुलाई 2020 से तीन जून, 30 जून 2023, उन सब के लिए जो है ये इंटरिम एक्सटेंशन की बात की जा रही है, जिससे कि जो भी ट्रेंड स्किल्स है, जो ट्रेंड मैन पावर है, उसकी कमी ना हो पाए, और साथ ही साथ जो है एक्स्ट्रा जो है जो भर्ती है वो चलती रहेगी। दोस्तों, ये था आज का इंपॉर्टेंट अपडेट जिसमें कि एक्सटेंशन की बात की जा रही है, और ये खासकर जो है JCOs हो गए, ORs हो गए, AMC में AD कॉर्प्स हो गए, इन सब की जो है दो साल एक्स्ट्रा जो है सर्विस एक्सटेंड करने की बात की जा रही है due to shortage of trained man power. दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.